हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है Party Dashboard. तो दोस्तों ये Busy Software का एक फीचर्स है और इसको अनेबल करने के बाद आपको क्या बेनिफिट आपको मिलेगा, तो इस ऑप्शन को कैसे अनेबल किया जाता है उस वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा। फर्स्ट आपको इस ऑप्शन को अनेबल करने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे फीचर्स ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और अकाउंट का जो एक ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन है अनेबल Party Dashboard, तो इस पे आपको क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन है, आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको कॉन्फ़िगर करना है कि आप क्या-क्या देखना चाहते हो। तो फर्स्ट यहाँ से आप ऑल ट्रांजैक्शन भी आप देख सकते हो, सेल के डिटेल आप देख सकते हो, परचेज की देख सकते हो, सेल्स रिटर्न की डिटेल देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं वाउचर टाइप में मैं ऑल वाउचर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद सीरीज कौन सी देखनी है, तो यहाँ सीरीज भी मैंने ऑल सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद यहाँ पे यूजर्स का नेम आएगा कि आपने आपके Busy Software में कितने यूजर्स बना रखे हैं। ऑल यूजर्स मैंने सेलेक्ट कर लिया है और आप यहाँ पे देख भी पा रहे हो कि Party Dashboard Configuration. इसके बाद यहाँ से फॉर्मेट सेलेक्ट करना है, स्टैंडर्ड फॉर्मेट मैंने सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ से मैंने कर दिया इसको यस। यस करने के बाद इसको कर दिया है मैंने सेव। तो दोस्तों ये ऑप्शन को मैंने अनेबल कर दिया है और इसकी कॉन्फ़िगरेशन भी मैंने कर दी है। इसके बाद जैसे मैं इसको सेव करता हूँ, सेव करने के बाद अगर आपने इस ऑप्शन को अनेबल कर रखा है तो अच्छी बात है, अगर आपने इस ऑप्शन को अनेबल नहीं कर रखा है तो आप इसको अनेबल कर सकते हो। और अब मैं आपके लिए बता देता हूँ इसका बेनिफिट। इसके बाद जैसे मैं एक बिल बना के आपके लिए बता देता हूँ कि ये किस तरीके से दिखाई देगा आप बिल बनाते समय। तो यहाँ से आपको ट्रांजेक्शन पे क्लिक करना है। ट्रांजेक्शन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो सेल्स पे क्लिक करना है, ऐड पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जैसे आप अपनी Party का नाम एंटर करोगे, जैसे मेरी जो Party है राधिका, राधिका जनरल मेरी Party है, और जैसे मैं एंटर करूँगा तो फर्स्ट आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे दस हज़ार पाँच सौ रुपये इसका बैलेंस है। और जैसे मैं इस पर एंटर करूँगा तो मैंने जो वो कॉन्फ़िगरेशन करी थी, नया जो ऑप्शन अनेबल किया था Party Dashboard का, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि इस Party का दो बिल बाकी है। कौन-कौन से बिल बाकी है? एक तो बाईस सौ पचास रुपये का बिल बाकी है, एक आठ हज़ार दो सौ पचास रुपये का, यानी दस हज़ार पाँच सौ रुपये इसकी तरफ टोटल बाकी है। जो आप पेंडिंग लिस्ट निकालते हो, Outstanding आप सही तरीके से मेंटेन करते हो तो इस तरीके से बिल्कुल सही तरीके से शो होगा।
लेकिन अगर आप एडजस्टमेंट सही तरीके से नहीं करते हो तो यहाँ पे आपका जो भी पेंडिंग अमाउंट है वो कम या ज़्यादा हो जाएगा। मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है Outstanding से रिलेटेड, तो आप चैनल पे विजिट करके उस वीडियो को देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है पेंडिंग सेल्स ऑर्डर। दोस्तों अगर राधिका जनरल के नाम से आपने कोई सेल्स ऑर्डर बना रखा है तो वो भी आप चेक कर सकते हो यहाँ से। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे पेंडिंग सेल्स ऑर्डर पे तो reference number one, reference number two, दो ऑर्डर मैंने बना रखे हैं और इसका टोटल अमाउंट भी आप देख पा रहे हो। इसका जो टोटल अमाउंट है चौरासी हज़ार आठ सौ रुपये। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि आपने सेल्स ऑर्डर कौन से बना रखे हैं। दोस्तों मैं आपके लिए बताऊंगा कि सेल्स ऑर्डर को सेल्स इनवॉइस में कैसे कन्वर्ट करें, ये आगे आने वाले टाइम में इसकी वीडियो भी मैं अपलोड कर दूंगा। तो इसके बाद ये दोनों चीज़ें आपने चेक कर ली है। इसके जितने भी यहाँ पे ट्रांजेक्शन हुए हैं, serial number, voucher number, type और वाउचर नंबर और इसका टोटल अमाउंट। इसके बाद जो दूसरी विंडो आपके सामने नज़र आ रही है Party समरी, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि लेजर बैलेंस यानी दस हज़ार पाँच सौ रुपये का इस Party की तरफ पैसे बाकी हैं। लास्ट जो सेल है, लास्ट सेल इसमें जीरो है। इसके बाद इसका जो टोटल सेल हुई है इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये। तो ये डिटेल भी आप चेक कर सकते हो। अगर दोस्तों यहाँ से आप फुल डिटेल चेक करना चाहते हो कि इस Party के नाम से कितने बिल बने थे और उसमें क्या-क्या आइटम गया था, तो यहाँ पे एक ऑप्शन है शो फुल Voucher डिटेल्स। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपने जितने भी बिल बना रखे हैं ये यहाँ आपके सामने शो हो जाएंगे। और जो भी सेल्स ऑर्डर है, जैसे सेल्स ऑर्डर ये है वन नंबर, और यहाँ पे जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपका जो भी सेल्स ऑर्डर है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप चेक कर सकते हो। इसके बाद ये जो आपका बिल है, बिल पे भी आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ से पता चल जाएगा आपको कि क्या आइटम है, क्या रेट आपने बेच रखा है। बाकी ये विंडो भी आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों इस ऑप्शन को अनेबल करके आप आपका जो भी डेटाबेस है वो चेक कर सकते हो कि आपकी किसी Party की तरफ ज़्यादा बिल बाकी है तो आपको उसका बिल बनाना है या नहीं बनाना है, तो वो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर Busy Software से रिलेटेड अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हो तो अपना चैनल ज्वाइन कर सकते हो। Busy Software से रिलेटेड मैंने अपने चैनल पे एक सौ सात वीडियो अपलोड कर रखी है, आप जाके उस पर विजिट कर सकते हैं और एक एक वीडियो चेक कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe जरूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you.